Hey guys welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ 2002 में आई horror movie Raaz. So without wasting time movie का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है ऊटी से, जहाँ पर कॉलेज स्टूडेंट का ग्रुप पिकनिक मनाने के लिए आया है। उस ग्रुप में निशा नाम की एक लड़की है जो जंगल की तरफ चली जाती है। जब उसका बॉयफ्रेंड उसके पीछे आता है तो निशा अपना आवाज़ बदल लेती है और कुछ अजीब सा बिहेव करने लगती है। वो अपने बॉयफ्रेंड पर अटैक करती है, जिसकी वजह से उसे काफ़ी चोट आती है और उसे हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है। निशा को भी हॉस्पिटल लाया जाता है और उसका बिहेवियर बहुत ही डरावना था। उसे बाँध कर रखा था, फिर भी वो अजीब सी आवाज़ में चिल्ला रही थी। वहाँ पर प्रोफेसर अग्नि स्वरूप को बुलाया जाता है, जो इस तरह के सुपरनेचुरल एक्टिविटीज़ में एक्सपर्ट थे। वो जब निशा को देखते हैं तो उन्हें समझ आता है कि ये कोई मेंटल प्रॉब्लम नहीं, बल्कि उसे किसी ने हॉन्ट कर लिया है। निशा की मौत से पहले उसका चेहरा कम्प्लीटली बदल गया था और उसकी आवाज़ भी पूरी चेंज हो गई थी। प्रोफेसर अग्नि सबको बताते हैं कि निशा को किसी इविल स्पिरिट ने हॉन्ट कर लिया है और वो किसी पर्पस की वजह से जागी है और वो अपना पर्पस पूरा करके रहेगी। फिर सीन शिफ्ट हो जाता है मुंबई में, जहां पर संजना धनराज नाम की एक लेडी अपने हस्बैंड आदित्य धनराज के साथ पार्टी में आई है। लेकिन पार्टी में संजना बहुत ही खुद को अकेला महसूस कर रही थी, क्योंकि उसका हस्बैंड उसके बिजनेस प्लान्स डिस्कस करने में ही बिजी था। वो संजना की तरफ अटेंशन ही नहीं दे रहा था, जिसकी वजह से संजना परेशान हो जाती है और उससे झगड़ा कर कर घर अकेले ही वापस चले जाने लगती है। संजना जब कार से घर जा रही थी तो उसे किसी की आवाज़ सुनाई देती है, जैसे कि कोई उसे पुकार रहा हो, जिसकी वजह से संजना का कंट्रोल छूट जाता है और उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है। संजना को जल्द ही हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है, जहां पर उसके हस्बैंड भी आते हैं। डॉक्टर आदित्य को बताते हैं कि संजना का एक्सीडेंट बहुत ही बुरा हुआ था, लेकिन ये एक मिरेकल ही है कि संजना को कुछ नहीं हुआ। आदित्य को जब पता चलता है कि वो संजना को खोने वाला था, तब उसे अपनी गलती का रियलाइज होता है और वो संजना से माफी मांग लेता है। संजना और वो पहले एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, लेकिन अब उनके बीच में कुछ दूरियां आ गई थी। संजना अब आदित्य से डिवोर्स चाहती थी, तो आदित्य उसे कहता है कि उन्हें उनकी रिलेशनशिप को एक और मौका देना चाहिए। संजना भी आदित्य से प्यार करती है तो वो मान जाती है। वो तय करते हैं कि वो कहीं बाहर घूमने जाएंगे। तो संजना कहती है कि वो लोग ऊटी जाएंगे, क्योंकि ऊटी में ही वो दोनों मिले थे और वहीं पर उनके रिलेशनशिप की शुरुआत हुई थी। तो वो दोनों अपने बंगलों में आ जाते हैं। ये वही बंगलो है जिसके पीछे निशा आई थी और वहीं पर उस पर अटैक हुआ था। संजना उस जगह को अच्छे से देखने लगती है और उसकी पुरानी यादें ताज़ा होने लगती है। वो अपने उन दिनों को मिस करने लगती है, तभी उसे वहां पर कुछ अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लगती है।
कुछ अजीब सा फील होने लगता है। वो आदित्य को इस बारे में बताती है, लेकिन आदित्य उसे कहता है कि ये उसका वहम होगा। एक दिन संजना आदित्य को रॉबर्ट के बारे में पूछती है जो उनका पुराना केयरटेकर था, लेकिन आदित्य उसे बताता है कि रॉबर्ट कहीं भाग गया। वो अपनी नई केयरटेकर को रॉबर्ट के बारे में पूछती है तो वो उसे बताती है कि रॉबर्ट कहाँ गायब हो गया ये किसी को भी नहीं पता, और संजना को अगर उसके बारे में जानना है तो वो रॉबर्ट की पत्नी से मिले। तो संजना रॉबर्ट की वाइफ से मिलने चली जाती है। उसकी वाइफ उसे बताती है कि रॉबर्ट कुछ अजीब सा बिहेव करने लगा था, उसे लग रहा था कि कोई उसे पुकार रहा है या कोई उसे मारने की कोशिश कर रहा है। संजना यह सुन के डर जाती है क्योंकि संजना के साथ भी ऐसा ही कुछ हो रहा था। रॉबर्ट की वाइफ संजना को ये भी बताती है कि रॉबर्ट संजना के बंगलों की तरफ बिल्कुल नहीं जा रहा था, वहां जाने से वो बहुत ज्यादा डर रहा था। संजना फिर आदित्य के पास जाती है और उसे इस सब के बारे में पूछने लगती है। उसे बताने लगती है कि जो रॉबर्ट के साथ हुआ उसे भी वैसा ही फील हो रहा है, उसे बार-बार लगता है कि कोई उसे अपने पास पुकार रहा है। आदित्य संजना को डांटने लगता है और उससे कहता है ये जो स्लीपिंग पिल्स वो लेती है उसी की वजह से उसके साथ ये सब कुछ हो रहा है, जिसकी वजह से आदित्य और संजना के बीच में झगड़ा हो जाता है और आदित्य कहीं चला जाता है। आदित्य अपने एक फ्रेंड के घर चला जाता है जिसका नाम अजय था। उसकी वाइफ का नाम प्रिया था। एक्चुअली ये चारों बहुत अच्छे फ्रेंड्स थे और पहले से इनके साथ थे। आदित्य अपनी प्रॉब्लम उनको बताता है, जिसके बाद वो दोनों आदित्य और संजना को फिर से एक करने में उनकी मदद करते हैं। एक दिन संजना प्रिया के पास आती है और उसके साथ जो हुआ उसे बताती है, तो प्रिया उसे एडवाइस करती है कि उसे प्रोफेसर अग्नि से मिलना चाहिए। संजना जाकर प्रोफेसर अग्नि से अपने साथ जो हुआ वो सब कुछ बताने लगती है। जैसे प्रोफेसर को पता चलता है कि संजना उस घर में रहती है जहां पर ही निशा पर हमला हुआ था, वो तुरंत उसके घर आ जाते हैं। वहां पर वो एक नींबू रखते हैं और संजना का कहते हैं कि अगर नींबू का कलर चेंज हुआ तो इसका मतलब यहाँ पे सच में कोई आत्मा है। दूसरे दिन सुबह जब संजना नींबू को चेक करती है तो नींबू का कलर रेड हो चुका था। वो ये बात प्रोफेसर को बताती है तो वो कहते हैं कि उसके घर में कोई इविल स्पिरिट है जो किसी मकसद से उसके घर में रह रही है। जैसे ही संजना ये सुनती है वो भागकर आदित्य के पास जाती है। आदित्य तभी एक मीटिंग में था। संजना उसे चिल्लाकर बताने लगती है कि उनके घर में कोई भूत है। वो उसकी बात नहीं यकीन कर रहा था, लेकिन अब प्रोफेसर अग्नि को भी पता है कि उनके घर में भूत है। जैसे आदित्य प्रोफेसर अग्नि का नाम सुनता है वो उनके ऑफिस चला जाता है और उनको मारने पीटने लगता है कि उन्होंने उसकी वाइफ को बहकाया है और डराया है। वो आदित्य को समझाने की कोशिश करते हैं लेकिन आदित्य नहीं मानता।
संजना ने जो मीटिंग में किया था उस बात से आदित्य के पापा काफ़ी नाराज़ थे और वो उन दोनों को मुंबई वापस बुला लेते हैं। प्रिया जब प्रोफेसर को बताती है कि संजना मुंबई जा रही है तो प्रोफेसर उसे कहते हैं कि वो आत्मा संजना को कहीं नहीं जाने देगी और वैसा ही होता है। संजना और आदित्य जब मुंबई जा रहे थे तो लैंडस्लाइड हो जाती है, जिसकी वजह से उन दोनों को घर वापस आना पड़ता है। लेकिन आदित्य की एक इम्पोर्टेंट मीटिंग थी जिसके लिए उसे मुंबई जाना ही था, तो वो अकेला ही प्लेन से मुंबई जाने का तय करता है। आदित्य के जाने के बाद संजना फिर से प्रोफेसर के पास जाती है और उन्हें अपनी प्रॉब्लम बताती है। प्रोफेसर उसे कहते हैं कि वो आत्मा संजना से कुछ बात करना चाहती है और संजना को अकेले ही उससे बात करनी होगी। संजना इस बात के लिए एग्री करती है तो वो उसे एक बुक देते हैं जिसे पढ़ने के बाद वो आत्मा आ जाएगी। लेकिन प्रोफेसर उसे वार्न करते हैं कि वो आत्मा आएगी तो संजना के बुलाने पर, लेकिन जाएगी अपनी मर्जी से। लेकिन संजना को अब इस सबसे बहुत इरिटेशन हो रहा था और वो अपने सवालों का जवाब चाहती थी, इसलिए वो इस बात के लिए मान जाती है। वो घर आकर वो बुक पढ़ने लगती है और थोड़ी ही देर में उसके घर के लाइट्स फ्लिकर होने लगते हैं। यहाँ वहाँ से चीज़ें हिलने लगती हैं और संजना घर के बाहर चली जाती है। वो उसी एरिया में चली जाती है जहाँ पर निशा को अटैक हुआ था। वहाँ पर संजना को एक गन मिलती है जिसे अगले दिन संजना लेकर प्रोफेसर के पास चली जाती है। वो जब उस गन की इंक्वायरी करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि ये एक रिटायर्ड कर्नल अर्जुन मलिक की गन है। वो उन्हें कॉल करते हैं तो संजना उन्हें मिलने के लिए बुलाती है। पहले संजना को लग रहा था कि इसी कर्नल ने एक लड़की को मार दिया है और उसकी आत्मा संजना को परेशान कर रही है। कर्नल संजना को बताते हैं कि वो उनकी बेटी थी जो उनकी गन लेकर भागी थी। एक्चुअली उनकी बेटी का नाम मालिनी है और वो मेंटली इल थी। उसे मेंटल असाइलम में रखा गया था और एक दिन वो वहाँ से भाग निकली। वो घर आकर कर्नल के पास से उसकी गन लेकर कहीं पर भाग गई और तब से लेकर आज तक कर्नल उसे ढूंढ रहे हैं। लेकिन अब उन्हें पता चला कि उनकी बेटी की डेथ हो चुकी है। संजना जब ये सुनती है तो उसे समझ में नहीं आता कि मालिनी उसे क्यों परेशान कर रही है। संजना फिर से अपने घर जाती है और रात को वहाँ अकेले रुकने का फैसला करती है, क्योंकि वो आज भी उसके साथ बात करने वाली थी। रात होते ही संजना उस स्पिरिट से बात करने लगती है कि वो क्या चाहती है उससे। तभी हम देखते हैं कि थोड़ी ही देर बाद आदित्य वहाँ पर आ जाता है और संजना उसके साथ फिजिकल होने की कोशिश करती है। जैसे आदित्य उसके पास आता है, उसका चेहरा चेंज हो जाता है और आदित्य कहता है कि तुम तो मर चुकी हो, तुम यहाँ कैसे? संजना ये सुन के शॉक हो जाती है और वो आदित्य से पूछती है कि कौन मर चुका है। आदित्य पहले तो बता नहीं रहा था, लेकिन संजना के पूछने पर वो बताने लगता है। कुछ साल पहले जब वो अकेला ऊटी आया था, तब उनके घर पर एक लड़की आई थी। ये वही लड़की थी मालिनी। मालिनी बहुत ही भीग चुकी थी और वो आदित्य से हेल्प मांगती है क्योंकि उसकी कार खराब हो चुकी थी। आदित्य उसे घर में आने देता है और उसके लिए गर्म कपड़े लाता है। लेकिन मालिनी आदित्य को सेड्यूस करने लगती है और आदित्य भी खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाता।
वो दोनों इंटीमेट हो जाते हैं और अगले दिन आदित्य देखता है कि मालिनी कहीं चली गई है। वो जब अपने काम के सिलसिले में बाहर जा रहा था तो मालिनी वहीं पर रोड पर रुकी थी। वो आदित्य को फिर से सेड्यूस करने लगती है और उसे अपने पीछे पीछे जंगल में ले जाती है। जंगल में वो दोनों फिजिकल हो जाते हैं और वो दोनों अब साथ ही रहने लगते हैं। कुछ दिन ऐसे ही बीतते हैं और आदित्य को संजना का कॉल आता है। वो संजना के साथ बातें कर ही रहा था जो मालिनी सुन लेती है। वो आदित्य से झगड़ा करने लगती है कि संजना को बताए कि मालिनी उसकी लाइफ में है और वो संजना को डिवोर्स देना चाहता है। लेकिन आदित्य संजना से प्यार करता था और मालिनी के साथ वो सिर्फ टाइम पास कर रहा था, तो वो मालिनी को यहाँ से जाने के लिए कहता है। मालिनी इस बात से बहुत गुस्सा हो जाती है और वो वहाँ से चली जाती है। आदित्य को लगा था कि मालिनी अब उसकी लाइफ से चली गई है, लेकिन अगले दिन जब वो अपने काम पे जा रहा था तो मालिनी फिर से वहीं पर खड़ी थी। वो आदित्य से कहती है कि वो उससे प्यार करती है, लेकिन आदित्य उसकी एक बात नहीं सुनता, तो मालिनी अपने पापा के गन से खुद को शूट कर लेती है। वो मरने से पहले आदित्य को कहती है कि अगर आदित्य उसका नहीं हो सका तो वो किसी और का भी नहीं होने देगी और उसकी वाइफ को वो नहीं छोड़ेगी। आदित्य बहुत डर जाता है और वो अपने केयरटेकर रॉबर्ट के साथ मिलकर मालिनी की लाश को उनके घर के पीछे के जंगल में दफना देता है। इसी वजह से मालिनी की आत्मा रॉबर्ट को भी हॉन्ट कर रही थी। उसने रॉबर्ट को भी मार दिया था। जैसे ही संजना को पता चलता है कि आदित्य का अफेयर था तो वो आदित्य पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है। वो उस पर चिल्लाने लगती है कि एक तो आदित्य ने उसे चीट किया और जब संजना बता रही है कि उसके साथ कुछ अजीब हो रहा है, फिर भी आदित्य ने उसके ऊपर विश्वास नहीं रखा। संजना वहां पर गुस्सा होकर घर छोड़कर चली जाती है। वो प्रिया के साथ प्रोफेसर अग्नि के पास जाती है और उन्हें जो हुआ वो बताती है। प्रोफेसर अग्नि संजना पर चिल्लाते हैं एंड उसे कहते हैं कि उसे आदित्य को छोड़कर नहीं आना चाहिए था, क्योंकि वो एविल स्पिरिट यही चाहती थी कि संजना आदित्य को छोड़ दे। भले ही संजना आदित्य से नाराज है, लेकिन इंसानियत के खातिर उसे आदित्य के पास जाना चाहिए, क्योंकि आदित्य की जान को खतरा है। जैसे ही संजना ये सुनती है, वो प्रोफेसर और प्रिया के साथ अपने घर के लिए निकलती है। तभी हम देखते हैं कि संजना के बंगलों में एक दूसरी संजना आई है जो आदित्य को अपने साथ लेकर जाती है। जब थोड़ी देर बाद ये रियल संजना वहां पर आती है तो अपने केयरटेकर को आदित्य के बारे में पूछती है। केयरटेकर कंफ्यूज थी, वो बताती है कि थोड़ी देर पहले आप ही तो उसे साथ लेकर गए थे। संजना और वो समझ जाते हैं कि ये जरूर मालिनी थी। तो वही कार में आदित्य संजना से बात करने की कोशिश करता है, तब उसे पता चलता है कि ये संजना है ही नहीं और उसकी कार खाई में गिर जाती है।
आदित्य को हॉस्पिटल में भर्ती कर लिया जाता है, जहाँ पर उसके सारे रिलेटिव्स आ जाते हैं। संजना जब हॉस्पिटल पहुँचती है तो आदित्य की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा सीरियस थी। वो अजय से पूछती है कि क्या आदित्य बच पाएगा या नहीं, तो अजय रोने लगता है। तभी प्रोफेसर उसे बताते हैं कि आदित्य को बचाने का अभी भी एक चांस उसके पास है। प्रोफेसर बताते हैं कि उन्हें जल्द से जल्द मालिनी की बॉडी ढूंढकर उसे जलाना होगा, जिसके बाद उसकी आत्मा को मुक्ति मिल जाएगी और डॉक्टर्स आदित्य को बचा लेंगे। वो तीनों उसी जगह पर जाते हैं जहां पर मालिनी की बॉडी को दफनाया गया था। प्रोफेसर नींबू की मदद से मालिनी की बॉडी फाइंड आउट कर लेते हैं। अब उन्हें जल्द से जल्द उसे बर्न करना था। प्रोफेसर जब कार में से पेट्रोल निकालने के लिए जाते हैं तभी मालिनी की स्पिरिट उन पर हमला कर देती है। वो उन तीनों को रोकने की काफ़ी कोशिश करती है, लेकिन उसकी कोई भी कोशिश काम नहीं आ रही थी। आखिर में वो प्रोफेसर की बॉडी पर कब्जा कर लेती है और वो संजना और प्रिया को डराने लगती है। संजना किसी तरह से अपने आप को बचा लेती है और गाड़ी में से डीजल निकाल कर मालिनी की दफनाई हुई बॉडी पर आग लगा देती है। मालिनी जो प्रोफेसर के शरीर में घुसी थी उसे रोकने की कोशिश करती है और उस आग में ही कूद जाती है, जिसकी वजह से प्रोफेसर की भी मौत हो जाती है। मालिनी की स्पिरिट का यहीं पर अंत हो जाता है, जिसके बाद प्रिया और संजना फिर से हॉस्पिटल आते हैं। अजय उन्हें बताता है कि आदित्य की कंडीशन अब बेटर है और वो जल्दी ठीक हो जाएगा। संजना और प्रिया भी ये जानकर काफ़ी खुश हो जाते हैं और फिर सीन कुछ समय बाद शिफ्ट हो जाता है, जहां पर आदित्य अब रिकवर होने की कोशिश कर रहा है और संजना ने भी उसे माफ़ कर दिया है और वो दोनों अब साथ-साथ ही रहने लगे हैं। और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है। आपको इस मूवी की स्टोरी और मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक comment शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching the video.